राहूल गांदी अब श्रीर राहूल गांदी जी आएं और आप जो है हम सब को संबोईत करें राजीव शुकला जी चीफ मिनिस्टर सुक्विंदर सिंग सुक्खु जी प्रत्यबास सिंग जी भुपेश बगेल जी हर्श वर्दन जोहान जी रोहित ठाकुर जी अजय सुलांकी जी शांडिल जी कि विने कुमार जी कुलदीप राठोर जी आनंद पर्मार जी कृष्णेश जंग जी हमारे कैंडिडेट विनोज सुल्तानपुरी जी जरह यहां आई ये स्टेज पे वरिश नेता हमारे सारे के सारे प्यारे कारे करता जिनको मैं आज कल बबबर शेर कहता हूं आम तोर से बबबर शेर अकेला होता है जंगल में अकेला मिलता है यहां पर आया हूं हजारों बबबर शेर बैटें एक साथ भाई और बहनों हिमाचल प्रदेश के युवाओं और प्रेस के हमारे मित्र आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत नमस्कार मूर तो आपका बहुद अच्छा है सुकुजी ने कहा कि हिमाचल प्रदेश में चालिस साल मेहनत करने के बाद एक आम कार्यकरता आम आदमी हिमाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर बने हैं अब मैं इसके बारे में दो चीज़े कहना चाहता हूं पहली बात कि मैंने अपनी आखों से सुकुजी को मेहनत करते हुए देखा है का विचारधारा के लिए लड़ते हुए देखा है और दूसरी बात दूसरी बात आपने कहा आम कार्यकरता आम आदमी और आम कार्यकरता नहीं होता है सब के सब लोग स्पेशल होते हैं हर व्यक्ति की कोई ना कोई स्ट्रेंथ होती है और हमारे सारे के सारे कार्य करता दिल से दिन भर मेहनत करते हैं जब हमारी सरकार होती है हमारी विचारधारा को प्रॉपेगेट करते है जब बीजेपी की सरकार होती है या दूसरों की सरकार होती है तो हमारी जो विचारधारा है उसकी रक्षा हमारे सारे के सारे स्पेशल कार्यकरता करते हैं हमारे कार्यकरताओं में और बीजेपी के कार्यकरताओं में फरक क्या है आपसे बात्चीत करनी है डाइरेक्ट कर रहा हूँ हमारे कार्यकरता अजादी के लिए लड़े हमारे लाकों कार्यकरता जनता की अवाज बनकर अजादी की लड़ाई लड़े और देश के लोगों के साथ मिलकर हमारे कार्यकरता ने देश को ये समविदान दिया है ये समविदान कोई मामुली किताब नहीं है और कहा जाता है कि ये अजादी के बाद कॉंस्टिटूशन बना मगर अगर हम थोड़ी सी गहराई में जाएं तो पता लगेगा कि इस कॉंस्टिटूशन की समविदान की सोच हजारों साल पुरानी है हिंदुस्तान के महापुर्शों की सोच इस कॉंस्टिटूशन में है और ये हिंदुस्तान की भारत की बहुत पुरानी आवाज है बीजेपी के कार्यकरता बीजेपी के नेता इस समविधान पर आक्रमन कर रहे है समविधान पर आक्रमन करने के अलग-अलग तरीके है सबसे पहला डायरेक्ट आक्रमन उनके नेता खुलकर कह रहे है मीडिया को कह रहे हैं कि अगर हमारी सरकार बनी चार सो पार हो गई तो हम इसको बदल देंगे फाड़ के फेक देंगे तो एक तो हुआ डाइरेक्ट सामने कि हम इसको खतम करेंगे कॉंग्रेस पार्टी कहती है ये देश की आवाज है वो कहते हैं नहीं हमें ये नहीं चाहिए देश की आवाज नहीं होनी चाहिए सिरफ नरेंद्र मोदी की आवाज होनी चाहिए मतलब आपने सुना अपने आप अपने कानों से आपने सुना आज कल नरेंद्र मोदी के इंटर्वियू चल रहे हैं कि देखेंगे आपने कि वो चार चम्चे बठा देते हैं कि और फिर वो सवाल पुछते हैं कि मोदी जी एक बात बताईए कि आप कि आम कैसे खाते हो कि आप क्या उसको छील के खाते हो कि यह चूस के खाते हो मोदी जी जवाब देते हैं पता नहीं सब कुछ अपने आप होता है मैं बाकी हिंदुस्तान जैसे मैं बायोलोजिकल नहीं हूँ बाकी हिंदुस्तान खेती करता है मेहनत करता है मुझे तो परमात्मा गाइड करते हैं मैं हिंदुस्तान में एक ऐसा व्यक्ति हूँ अकेला जिसका डाइरेक्ट परमात्मा के साथ कोनेक्शन है उन्होंने कहा और चम्चे कहते हैं वाँ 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 कमाल की बात बोल दी क्या बोला क्या बोला मतलब एक व्यक्ति जिसको डाइरेक्ट परमात्मा के साथ कोनेक्शन है उसको इसकी क्या जरूर है वो तो डाइरेक्ट बात कर रहे है मुझे थोड़ा डर लग रहा है मैं सोच रहा हूँ कि भाई इनके हाथ में तो परमानु बम है और मैं उनसे पूछना चाहना हो नरेंदर मोधी जी जो ये आपको feeling आती है क्या ये सुबह आती है शाम को आती है या 24 गंटे आती है मतलब ये periodically आती है जैसे शाम के 8 बजे आती है या सुबह 7 बजे आती है या फिर पूरे दिन चलती है अलग-अलग बिमारियां होती हैं कोई शाम को आती है कोई सुबह लगती है तो यह मैं पूछना चाहता हूं नरेंदर मोधी जी आप अकेले हैं आप डायरेक्ट भगवान से बात कर रहे हो अच्छा अगर एक दिन सुकु जी मेरे पास आएं बंद कबने में मुझे कह दें कि राहूल जी मेरा डायरेक्ट परमात्मा से कोनेक्शन है मैं उनसे कौँगा सुकु जी यह सब ठीक है हिमाचल की जंता को बाहर जाके मत बोल देना बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी मगर प्रदान मंत्री खुल के बोल रहे हैं कि मेरा डायरेक्ट कोनेक्शन है तो यह आलत इंदुस्तान की मतलब मजाग बना रखा है मैंने इनको कहा कि यह हमारे मित्र हैं मीडिया के मित्र हैं अगर यह हमारे मित्र है नहीं अदानी के मित्र है और हिमाचल के किसानों को मैं कहना चाहता हूँ यह जो इनकी पार्टनर्शिप चल रही है मोदी जी अधानी जी और मीडिया वालों की इसी के कारण आपको सेब के लिए सही दाम नहीं मिलता है सारे के सारे स्टॉरिज फसिलिटी नरेंद्र मोदी जी ने एक व्यक्ति को दे दिया है और जब भी वो चाहता है जब भी वो चाहता है सेब के प्राइस को वो कंट्रोल कर सकता है हिमाचल में सेब को कंट्रोल कर रहे हैं मुंबाई में एरपोर्ट, लखनाउ में एरपोर्ट, साथ एरपोर्ट पकड़ा दिये पचास साल के लिए यह हिंदुस्तान की पुझी है, यह आपका आपका धन है नरेंद्र मोदी ने हिमाचल के सेब पकड़ा दिये एरपोर्ट पकड़ा दिये, हिंदुस्तान के सारे पोर्ट पकड़ा दिये हत्यार, जो पहले इंडियन ओर्डिनेंस फैक्टरी बनाती थी वो अब अनानी बनाएंगे तो सारा का सारा काम 20-25 लोगों के लिए किया जा रहा है पता नहीं, शाहिद परमात्मा नरेंद्र मोदी जी को कह रहे हैं कि भईया आपको अदानी जी की मदद करनी चाहिए यही हो सकता है तो पिछले दस सालों में सारा का सारा काम 22-25 लोगों के लिए हुआ है यहाँ पे आपदा आई हिमाचल प्रदेश ने प्रदान मंत्री से सपोर्ट मांगी अगले मीटिंग में प्रदान मंत्री आएंगे आप हिमाचल की जनता को बताईए जब हिमाचल की जनता को जरूरत थी आपने हिमाचल को कितने पैसे भेजे हमने 9000 करोड मांगे थी उन्होंने नहीं भेजे मगर बाइस लोगों का पिछले दस साल में नरेंद्र मोधी जी ने सोला लाक करोर रुपिया कर्जा माप किया है आपने नो हजार करोर रुपे मांगा आपको कहा हम नहीं देंगे आप मुश्किल में थे 22,000 परिवारों को नुक्सान हुआ सब कुछ खो गए और प्रधान मंतरी कहते है हम आपको नहीं देंगे आपको 9,000 परोर ने दिया उनको 16,000,000 करोर रुपे दिया मतलब अगर आप साल का मन्रेगा का पैसा लें 24 साल मन्रेगा का पैसा उन्होंने 22 लोगों को पकड़ा दिया हमने किसानों का कर्जा माफ किया था यू पिया के टाइम 24 साल अगर आप उस कर्जे को माफ करते किसानों का उतना बनता है 16,000,000 करोर रुपे और ऐसे ही दे दिया उसको कहते हैं विकास और जब हम मन्रेगा देते हैं बोजन का अधिकार देते हैं किसानों का कर्जा माफ करते हैं मीडिया वाले कहते हैं देखो किसानों की आदत बिगाड़ रहे हैं मजदूरों की आदत बिगाड़ रहे हैं गरीबों की आदत बिगाड़ रहे हैं अमीरों का काम होता है, यह फैशन बन गया है, यह फैशन बन गया है, मीडिया उनके हाथ में, आपने मीडिया में, हिमाचल प्रदेश की मीडिया में कभी सेब के किसान को देखा है, कभी टी वी पे आते हैं सेब के किसान, कभी उनकी बात चलती है, कभी मज़दूर को देखा आपने देखी आठ करोर रुपए के घड़ी लिए घूम रहे हैं और मीडिया वाले वावावावावावावावावावा कर रहे हैं पैसा किसका है आपका है कहां से आया जी एस्टी से आया सेब के किसानों के जेब से आया तो ये दो तरीके के मतलब रास्ते हैं 22-25 लोग है जो भी सपना देखना चाहते हैं पूरा हो जाता है और बाकि हिंदुस्तान देखता रह जाता है तो ये ही देश के सामने सबसे बड़ा सवाल है और इसका आज मैं आपको जवाब देने आया हूँ दस साल में उन्होंने 16 लाग करोड रुप्या 22-25 लोगों को दिया है मतलब 22 अरब पती उन्होंने बनाए हैं अगर आप अधानी की शेर प्राइस देखें प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी स्वेरिन होते हैं और उसके एक दम बाद आज आप जाके गूगल पे देखिए अधानी जी की शेर प्राइस बढ़ती जाती है बढ़ती जाती है डाइरेक्ट पूरा देश जानता है जो शेर्स खरीते हैं जानते हैं कि भईया अगर नरेंद्र मोधी है तो अदानी का बिजनस आस्मान में जाएगा पूरा देश जानता है सारे इंवेस्टर्स जानते हैं तो इन्होंने बाई सरबपती बनाए अब हमें भी काम करना है देश के सारे के सारे गरीब लोगों की लिस्ट बनेगी यह हमारा पहला काम होगा देश के सारे के सारे गरीब लोगों की लिस्ट बनेगी हर परिवार में से हर गरीब परिवार में से एक महिला का नाम चुना जाएगा हिमाचल प्रदेश में, उत्तर प्रदेश, टमिल नाडू हर प्रदेश में इस लिस्ट में किसान के परिवार होंगे, मजदूर के होंगे, बेरोजगार युवाओं के परिवार होंगे छोटे भी अपारियों के परिवार होंगे 5 जुलाई को करोणों महिलाओं के बैंक अकाउंट में 8500 रुपे आपको मिलेगा जुलाई में 5 जुलाई 5 अगस्त सितंबर, अक्तूबर, नुवेंबर, डिसेंबर, जैन्वरी ठका ठक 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 अंदर और मैं आपको अभी बता रहा हूँ मैं आपको अभी बता रहा हूँ जब यह होगा यह सारे के सारे प्रेस वाले कहेंगे कि देखो इंडिया की सरकार गरीबों को डाइरेक्ट बैंक अकाउंट में पैसा डाल कर उनकी आदत बिगाड़ दी है और मैं कहूंगा कि अगर आप लोगों ने जादा बोला हम उसको दुगना कर देंगे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता आपकी क्रेडिबिलिटी गई खतम हो गई है कोई आपकी बात सुनता ही नहीं क्योंकि आप उनके हो आप हमारे होई नहीं आप जनता के होई नहीं आप किसानों के मजदूरों के छोटे वियापारियों के होई नहीं नोट बंदी की नरेंद्र मोधी जी ने हिंदुस्तान के सारे के सारे छोटे वियापारियों को खतम कर दिया गलत GST लागू की प्रेस वालों ने एक शब नहीं बुला बिल्कुल चुप बैठे रहे तो इसलिए हर महीने खटा-कट, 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 खटा-कट अंदर जाएगा और उस दिन तक जाएगा जिस दिन तक ये परिवार गरीबी रेखा से नीचे होंगे जब परिवार गरीबी रेखा से उपर आ जाएगा तो उसके खाते में ये पैसा नहीं आएगा, मगर उस दिन तक सब गरीबों को हिंदुस्तान की सरकार एक लाक रुपए साल का देगा यहाँ पे किसानों को प्राइस फिक्सिंग का मुकाबला करना पड़ता है जैसे मैंने कहा अधानी जी आते हैं किसानों को सेब बेचना होता है, प्राइस गिर जाती है और उसके एकदम बाद, जब किसान सेब बेच देता है, प्राइस बढ़ जाती है यह आलत पूरे देश में है किसान जाते है मार्केट में जाते है कुछ भी खरीते है शर्ट, पैन, मोबाइल फोन उस पे प्राइस लिखे होती है मगर किसानों को सेब के लिए अनाज के लिए गेऊं के लिए, कपास के लिए धान के लिए सही दाम नहीं मिलता है सही बात है न इसलिए पहली बार हम एक क्रामतिकारी काम करने जा रहे है हिंदुस्तान में हिंदुस्तान के किसानों को एक कानूनी minimum support price कम से कम दाम, कानूनी कम से कम दाम हम देने जा रहे है और वहां नहीं रुकेंगे मैंने महिलाओं की बात की आए किसानों का हम करजा माफ करने जा रहे है जैसे उन्होंने अरब पत्रियों का किया वैसे हम किसानों का करेंगे अच्छा एक बात भूल गया यहाँ पे महिलाओं भी है पुर्ष भी बैटे हैं मैं इनके चहरे देख रहा हूँ पुर्षों के चहरे देख रहा हूँ यह देख रहे हैं मेरी ओर यह कहरे हैं भाईया महिलाओं के बैंक अकाउंट में क्यों हमारे बैंक अकाउंट में क्यों नहीं महिलाओं थोड़ी खुश दिख रही हैं पुर्ष सोच रहे हैं भाईया बैंक अकाउंट से पैसा हमारे यहां कैसे आएगा प्लैनिंग कर रहे हैं तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि महिलाओं के बैंक अकाउंट में क्यूं और शायद हिमाचल प्रदेश इसका सबसे बड़ा उधारन है 21 सदी में स्त्री और पुर्ष दोनों काम करते हैं स्त्री और पुर्ष मजदूरी करते हैं जॉब करते हैं डिलिवरी का काम करते हैं कॉल सेंटर में काम करते हैं आठ दस गंटे हिंदुस्तान के स्त्री और पुर्ष घर के बाहर काम करते हैं उसके लिए स्त्री को और पुष को सैलरी मिलती है, पैसा मिलता है कॉंपनसेशन मिलती है मगर फिर शाम को स्त्री और पुष घर जाते हैं पुष रिलाक्स करते हैं और स्त्री आठ घंटे और काम करते हैं मतलब अगर इमाचल प्रदेश के पुष आठ घंटा काम करते हैं दिन में तो हिमाचल प्रदेश की जो स्त्री है वो 16 घंटे काम करते हैं ये शाहिद पुर्शों को बात अच्छी नहीं लगी देखिए ताली और बजा रही हैं आप थोड़े ताली कम बजा रही है इसलिए हम महिलाओं के बैंक अकाउंट में एक लाक रुपए आठ हजार पांच सो कटा कट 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 डाल रहे हैं मगर मैं जानता हूँ कि अंत में प्रेशर डाल के आपके बैंक अकाउंट से ये लोग पैसा उठा के ले जाएंगे तो इनको भी फाइदा होगा अब यहां युवा भी है कहरे हैं भई राहुल जी आप किसानों की बात कर रहे हो आपने अरब पतियों की बात की डी मॉनेटाइजेशन जी एस्टी की बात की महिलाओं के बैंक अकाउंट में पैसा डाल रहे हमारा क्या होगा नरेंद्र मोधी जी ने हमें वाइदा किया था दो करोड युवाओं को रोजगार दूँगा कुछ नहीं हुआ सरकारी रोजगार सरकारी प्लेस्मेंट्स नहीं होती हैं पेपर लीक होते रहते हैं हमें जूट बोला जाता है हमारा क्या होगा सबसे पहले हमने पता लगाया है 30 लाख सरकारी नौकरियां खाली पड़ी हैं वो 30 लाख नौकरियां हम आपके हवाले कर देंगे मैं आपको 2 करोड 2 करोड का जूट नहीं बोलूँगा हमने पता लगाया है जो हम कर सकते हैं मैं आपको बोलूँगा तो तीस शुरुआ तीस लाग सरकारी नौकरिय हम आपके हवाले कर देंगे दूसरी बात मनरेगा में हम गरीब लोगों को अधिकार देते थे रोजगार का मगर जो हमारे ग्रैजुएट्स हैं कॉलेज ग्रैजुएट्स, उनिवर्सिटी ग्रैजुएट्स, डिप्लोमा होल्डर्स उनको मनरेगा योजना से फायदा नहीं होता क्योंको वो मजदूरी नहीं करेंगे वो ग्रैजुएट्स तो अब हम हिंदुस्तान के ग्रैजुएट्स के लिए एक नया अधिकार लाने जा रहे है इसका नाम है पहली नौकरी पक्की अधिकार पब्लिक सेक्टर भी एचेल एचेल प्राइवेट सेक्टर बड़ी बड़ी कम्पनियों में सरकारी ऑफिसेज, सरकारी हस्पताल, सरकारी कॉलेजिज, युनिवर्सिटीज में हिंदुस्तान के बेरोजगार युवाओं को ये अधिकार मिलेगा एक साल की नौकरी आपको पक्की मिलेगी, बहतरीन ट्रेनिंग इन कम्पनियों में आफिसेज में आपको मिलेगी और हर महीने आपके बैंक अकाउंट में खटा-खट, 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 आट हजार पाँच सो रुपय जाएगा एक साल में आपके बैंक अकाउंट में एक लाक रुपया जाएगा महिलाओं के बैंक अकाउंट में, बेरोजगार युवाओं के बैंक अकाउंट में, किसानों के बैंक अकाउंट में मजदूरों को आज मन्रेगा में 250 रुपे मिलता है हमारी सरकार आईगी 400 रुपे मिलेगा आशा और आंगनवाडी में जो महिलाएं काम करती हैं आपकी आमदनी हम दुगनी करने जा रहे हैं अब मैं आपको थोड़ा समझाना चाहता हूं कि हम ये कैश इंजेक्शन जो है पैसे का इंजेक्शन हिंदुस्तान के गरीब लोगों को क्यूं कर रहे हैं इसके पीछे सोच हैं ये कोई फ्री गिफ्ट नहीं है ये मत सोचिए कि आपको फ्री गिफ्ट दिया जा रहा है देखिए नरेंदर मोदी जी ने उनका सोला लाग करोड रुपया करजा माग किया अधानी का अंबानी का बड़े बड़े अरब पतियों का उन्होंने इस पैसे से लंडन में न्यू यॉर्क में औस्ट्रेलिया में जापान में चाइना में अलग अलग चीजे खरीदी जमीन खरीदी रियल एस्टेट खरीदा मगर जो उन्होंने धन खर्चा है वो पूरा गापूरा उन्होंने बाहर खर्चा है हिंदुस्तान में पैसा नहीं खर्चा है इसके कारण हिंदुस्तान के अर्धविवस्ता आस्ते चलने लगी है रोजगार नहीं पैदा हो रहा है अब हम क्या कर रहे हैं हम पैसा आपके बैंक अकाउंट में डाल रहे हैं आप इसको अमरीका में नहीं खर्च करोगे जपान में नहीं खर्च करोगे आप इसको हिमाचरल प्रदेश के गाउं में कजबों में शेहरों में, सिमला में, बाकी प्रदेशों में इसको जाके खर्च करोगे जैसे ही आप ये पैसा, हजारों करोर, लाकों करोर रुपै जैसे ही आप इस पैसे को खर्च करोगे वैसे ही, आप कैसे खर्च करोगे आप शर्ट करीदोगे, पैंट करीदोगे, स्कूटर करीदोगे, मोटरसाइकल खरीदोगे, मोबाइल फोन करीदोगे, ये चीजें करीदोगे, जैसे ही आप खरीदना शुरू करोगे, वैसे ही हिंदुस्तान की फैक्ट्रिया मेड इन इंडिया शुरू हो जाएगा, और उन उनी फैक्ट्रियों में made in इंडिया वाली सची made in इंडिया वाली फैक्ट्रियों में उनी बे रोजगार युबाओं को रोजगार मिलने जा रहा है तो एक प्रकार से जैसे motorcycle start होती है पहले आपको fuel tank में petrol बरना पड़ता है वैसे ही हम हिंडुस्तान के अर्ध्विवस्ता में petrol fuel डाल रहे हैं आपके जैब में fuel डाल रहे हैं उसके बाद हिंडुस्तान की अर्ध्विवस्ता चालू होगी और एक बार फिर जो पहले रोजगार होता था वो एक बार फि planning है मैं आप सब का दिल से धन्यवाद करता हूँ देखिए यहां आपदा आई हमने हमाचल प्रदेश की जनता ने आपके चीफ मिनिस्टर के माधियम से नो हजार करोड रुपे मांगे थे उन्होंने ये पैसा आपको नहीं दिया मना किया और उसके एक दम बार जब हमाचल प्रदेश को सरकार की सबसे ज़्यादा जरूरत थी उन्होंने पूरा गम लगाकर आपकी सरकार को चोरी करने की कोशिश की यह बूलिये मत लड़ाई constitution की है समविधान की है जो भी आपको मिला है आपको स्के जो आपको हमाचल प्रदेश स्के प्ला वो इस constitution की देन है इस constitution की मिना हमाचल प्रदेश प्रदेश ही नहीं बन सकता था इसलिए इसकी रक्षा करनी है ये अम्बेटकर जी का Constitution है महात्मा गांदी जी का जवाला नहरू का और हिंदुस्तान की अवाज इस Constitution में गुंचती है मैं जानता हूँ हमारे कार्यकरता इस Constitution सम्विधान के लिए लड़ेंगे और यहाँ पे हिमाचल प्रदेश में चारों की चारों सीट Congress Party को आप दिलवाने का काम करेंगे मेरी बहन को तो आप उठा के ले गए वो अब सिमला में रहती है यह याद रखिए कि हम दोनों प्रियंका और मैं दिल्ली में आपके सिपाई हैं सुखी जी और Congress Party की टीम हिमाचल प्रदेश में आपके सिपाई हैं दिल्ली में लोक सभा में मैं आपका सिपाई हूँ प्रि आप सबका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जैहिंद जैहिमाचल